मेरा नाम जूली है। मैं बहुत ही बदसूरत और मोटी थी। मेरे बाल भी सफ़ेद हो गए थे। मुझे जो भी लड़का देखने आता तो मुझे इनकार कर देता था, क्योंकि मैं दिखने में ही बदसूरत दिखती थी। लेकिन अचानक एक लड़के का रिश्ता आया। वह लोग मुझे देखने आए। लड़के का नाम रोहित था। उसने मुझे एक बार में ही देखते ही पसंद कर लिया। वह लड़का दिखने में काफ़ी स्मार्ट था, फिर भी उसने मुझ जैसी बदसूरत और मोटी लड़की को पता नहीं कैसे पसंद कर लिया और फिर उससे मेरी शादी हो गई। अभी मेरी शादी को 3 महीने ही हुए थे कि मेरे पेट में हर वक्त दर्द रहने लगा था। एक दिन तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ गई तो मेरी सास और पति मुझे डॉक्टर के पास ले गए। डॉक्टर ने चेकअप किया तो उसकी बात सुनकर मेरे सर पर आसमान टूट पड़ा था। वह बोली कि डिलीवरी का वक्त आ गया है, मरीजों को डिलीवरी वार्ड में ले चलो। मुझे लगा कि मेरा पति अभी मुझे तलाक दे देगा, मगर मेरे पति ने जो किया ये देखकर तो मैं हैरान हो गई। क्योंकि नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नेहा और आज मैं आपको जूली और रोहित की दर्द भरी कहानी सुनाने जा रही हूँ, जिसे सुनकर आप बोलेंगे कि सभी लड़कियों को ऐसा ही पति मिले। दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको ये कहानी ज़रूर पसंद आएगी। मेरा नाम जूली है। मेरे बाल सफ़ेद हो गए हैं और मैं बहुत ही मोटी थी, शायद इसलिए अभी तक मैं कुंवारी हूँ। मेरी एक भाभी हैं जिनका नाम रूबी है। उनका एक 3 साल का बच्चा भी है। मैं अपनी भाभी रूबी से 8 महीने बड़ी हूँ। मैं आईने के सामने खड़ी अपने मुरझाए हुए वजूद को देख रही थी। मेरी आंखों के नीचे हल्की हल्की काली लकीर भी बन चुकी थी। सर के बाल भी सफ़ेद होने लगे थे और रंग ऐसा हो गया था कि देखकर ही दिल परेशान हो जाता था। मैं काफ़ी मोटी भी हो चुकी थी, जबकि मेरे कमरे में लगी तस्वीरों में मैं तो पहचान ही नहीं जाती थी। नर्म नाजुक चेहरा, मौलाना सितारों की तरह रोशन आंखें। मैं अब हर वक्त परेशान रहने लगी थी, क्योंकि मेरी उम्र की लगभग सभी लड़कियों की शादी हो चुकी थी, जबकि मैं अभी तक कुंवारी थी। मेरी माँ मुंह से तो कुछ नहीं कहती, लेकिन मुझे मालूम था कि वह अंदर ही अंदर मेरे लिए परेशान रहती थी। मैं आईने के सामने खड़ी थी कि जब भाभी की आवाज़ आई। वो बोली, जूली आ जाओ, चाय बन गई है। जब सास सब साथ बैठते हैं। मैं भी उनके साथ चल पड़ी थी। भाभी तेज तेज चलती थी, जबकि मैं लंगड़ा कर चलती थी। वो आगे निकल गई तो पीछे मुड़कर मुझे देखकर हंसते हुए बोली, जब से तुम्हारा भतीजा 3 साल का हुआ है, मुझे हर काम जल्दी जल्दी करने की आदत पड़ चुकी है। आ जाओ मेरे साथ। भाभी ने मेरा हाथ थाम लिया था।
मैं साथ चलते हुए भाभी रूबी से बोली, रूबी तुम मुझसे 8 महीने छोटी हो ना? उसने इस बात से सर हिला दिया। तो मैं बोली, तुम्हारी शादी तो 7 साल पहले ही हो चुकी है, क्योंकि तुम बहुत ही हसीन हो। फिर भी देखो, और मैं आज तक अपने माँ बाप पर बोझ बनी बैठी हूँ, क्योंकि मैं लंगड़ी भी हूँ और मोटी भी। रूबी एकदम परेशान हो गई। वह बोली, चुप करो जूली, ऐसी बातें नहीं करते हैं, भगवान सब बेहतर करेगा, तुम बिल्कुल भी फिक्र ना करो, वो तुम्हारे लिए बेहतर ही पति ढूंढेगा। मैं चुप हो गई थी। शाम को मैं अपने कमरे में बैठी रामायण पढ़ रही थी, जब मेरी भाभी भागती हुई कमरे में दाखिल हुई। वो बोली, जूली जल्दी से कोई अच्छा सा ड्रेस पहनकर बाहर आ जाओ, तुम्हारे लिए रिश्ता आया है। मैं तो भाभी की तरफ देखती ही रह गई। मैं बोली, रूबी मेरे लिए रिश्ता वो भी कैसे? भाभी हंसने लगी और बोली, माँ जी ने रिश्ता लेकर आने वाली आंटी से बात की थी तो वो लेकर आई हैं। मैं बोली, रूबी क्या फ़ायदा तैयार होने का जब लड़के वाले मुझे देखकर रिजेक्ट ही करने वाले हैं। वह बोली कि ना उम्मीदी वाले बातें करना बंद करो, तुम पीटोगी मुझसे। देखो सुबह हमने तुम्हारे रिश्ते के लिए प्रार्थना की और अब रिश्ता भी आ गया। अगर हम प्रार्थना करेंगे तो वह तुम्हें पसंद भी कर लेंगे और हो सकता है कि हमारी ये प्रार्थना सफल भी हो जाए। मैं तैयार होकर बाहर आ गई तो एक लड़का और एक आंटी बैठी हुई थी। आंटी मुझे देखकर खुशी से उठकर खड़ी हो गई थी। उसने मुझे बड़े प्यार से अपने पास बुलाया, जबकि मैंने तिरछी नज़र से उस लड़के की तरफ देखा था। आज मुझे पहली बार ये एहसास हुआ था कि पहली नज़र की मोहब्बत किसे कहते हैं। वो लड़का भी मेरी तरफ देखकर मुस्कुरा दिया था। मेरे दिल से सच्ची दुआ निकली थी कि हे भगवान, ये लोग मुझे पसंद कर ले। तभी आंटी बोली, हमें आपकी बेटी बहुत पसंद आई है, अगर आप कहें तो हम इसे अभी अंगूठी पहना के जाते हैं। तभी मैंने नज़र उठा के उस लड़के की तरफ देखा था। वो अब भी मुझे ही देख रहा था। माँ बोली, अगर यह बात मेरे हाथ में होती तो यकीनन आपको अंगूठी पहनाने की इजाज़त दे देती, मगर आप तो जानती हैं ना कि शादी ब्याह के मामले मर्दों के हाथ में ही होते हैं। जूली के पिताजी जब ऑफिस से वापस आ जाएंगे तो उनसे बात करके मैं आपको कॉल कर देती हूँ। वे लोग चले गए थे, मगर मेरा दिल अभी तक बेहद धड़क रहा था। फिर ये हुआ, मेरे सारे फैसले भगवान ने अपने हाथ में ले लिए। दोनों तरफ से ही हाँ हो गई थी और सिर्फ एक महीने बाद ही शादी की तारीख भी तय हो गई थी। मैंने अपने घर वालों को सख्ती से मना कर दिया था कि मुझे धूमधाम से शादी नहीं करनी है। मेरे दिल में यही डर था कि लोग मुझे देख के हंसेंगे। मेरे घर वालों ने भी मेरी इस बात को मान लिया था और बिल्कुल वैसा ही किया जैसे मैंने कहा था।
घर वालों ने शादी के जोड़े में मुझे विदा किया था और मैं रोहित की दुल्हन बन चुकी थी। मैं बहुत खुश थी। थोड़ी देर बाद ही रोहित भी मेरे कमरे में आ गया था। वो भी खुश लग रहा था। उसने मुझे मुंह दिखाई रस्म पर अंगूठी पहना दी थी और बोला, जूली, आज मैं बहुत खुश हूँ कि तुम मेरी ज़िंदगी में शामिल हो चुकी हो। जबकि मुझे अभी तक इस बात पर यकीन ही नहीं हो रहा था। ऐसे कैसे हो सकता था कि वो एक मोटी सी बेरौनक लड़की को पाकर खुश हो गया हो। मैं बोली, मुझे एक बात पूछनी थी, आप मुझे एक बात बताएं कि आपने मेरे साथ शादी क्यों की है? वो मेरे सवाल पर हंस दिए और बोले, जाहिर सी बात है, तुम मुझे अच्छी लगी थी इसलिए मैंने कर ली थी शादी। मैं सवाल ही सवाल निकाल रही थी ताकि रोहित का जवाब सुनकर मेरे मुरझाए हुए दिल को सुकून मिल जाए। मैं बोली, मुझ में क्या पसंद आया था आपको? वो बोले, तुम्हारी ओरिजिनलिटी तुम जैसी हो वैसे ही हमारे सामने आ गई थी। तुमने खुद को मेकअप करके पर्दे में नहीं छुपाया था। मैं मुस्कुरा दी थी। मेरी शादी के बाद ही खूबसूरत लम्हे शुरू हो गए थे। मेरा पति मुझ पर जान न्यौछावर करता था, जबकि मेरी सास तो मेरा अपने माँ बाप की तरह ही ख्याल रखती थी। मैं बहुत मोटी हो चुकी थी। रोहित के साथ मैं बिल्कुल भी नहीं जचती थी, इसलिए मैंने सोचा कि डाइटिंग शुरू कर दूं। मगर मेरे सास ने साफ मना कर दिया और बोली, अगर तुम स्मार्ट हो गई ना तो रोहित को बिल्कुल भी पसंद नहीं आओगी और अच्छी नहीं लगोगी। ये बात सुनकर मैं हैरान हो गई थी। खैर, हर शाम मेरी सास रोहित के आने से पहले मुझे कुछ न कुछ मीठा जरूर खिलाती थी, जो कि मैं उनकी मोहब्बत समझकर खा लिया करती थी। आज मेरी सास ने मुझे केक खिलाया था, जिसे खाते ही मेरे पेट में जोड़ों से दर्द शुरू हो चुका था। अब तो हर रोज ऐसा ही होता था। मेरी सास जब भी मुझे कुछ मीठा खिलाती थी तो मेरे पेट में दर्द शुरू हो जाता था। जब तक रोहित घर पे आते तब तक मैं दर्द से परेशान हो जाती थी और फिर वहीं सारी रात मेरे लिए जगता रहता था। यूं हम दोनों को एक दूसरे के साथ बैठकर बहुत सारी बातें करने का मौका ही नहीं मिलता था। मैं इस वजह से बहुत परेशान थी। मैंने सोचा क्यों ना मैं अपनी सास का दिया हुआ मीठा खाऊं ही नहीं, क्योंकि मुझे अपनी सास पर शक होने लगा था कि शायद वह मेरी और रोहित के प्यार से जलने लगी थी और हमें एक दूसरे से दूर रखने की कोशिश कर रही थी। आज शाम जब मेरी सास मेरे लिए कस्टर्ड बनाकर लाई थी तो मैं बोली, माँ जी, मैं इसे अपने कमरे में जाकर खा लूँगी। वो कहने लगी, अभी मेरे सामने ही खाओ। मैंने बहाने से कहा कि मुझे उल्टी जैसा लग रहा है। वो बोली, ठीक है, जब ठीक हो जाएगा ना तब खा लेना। मेरी सास मुस्कुरा दी थी। मैंने अपने कमरे में आकर उस कस्टर्ड को खाने के बजाय छुपा दिया था।
मुझे लगा था कि आज मेरे पेट में दर्द नहीं होगा, मगर मेरा अंदाज़ा बिल्कुल ही गलत निकला था। मेरे पेट में दर्द शुरू हो चुका था और आहिस्ता आहिस्ता वो बढ़ने लगा था। मैं दर्द से कराहने लगी थी। मेरी सास मेरे कमरे में भाग कर आई और बोली, क्या बात है बेटी? मैं रोते हुए बोली, रोहित को बुला लो, मेरी तबीयत बहुत ख़राब है। तब तक रोहित भी आ चुके थे। उन्होंने मेरी हालत देखी, वो जल्दी से मुझे अस्पताल लेकर गए। मेरी सास मुझे दिलासा देती रही। अस्पताल पहुंचकर मुझे इमरजेंसी वार्ड में एडमिट कर दिया गया। डॉक्टर ने चेकअप किया तो बोला, पेशेंट के डिलीवरी का समय आ गया है, पेशेंट को डिलीवरी वार्ड में लेकर चलो। मैं तो बिल्कुल ही हक्का बक्का हो गई थी और उस डॉक्टर की तरफ देखती रह गई थी। मैं चिल्लाई और बोली, यह नामुमकिन है, क्योंकि मेरी शादी को तो अभी सिर्फ 3 महीने ही हुए हैं। मुझे लगा था कि मेरा पति अभी मुझे तलाक दे देगा, इसलिए मैं बहुत डर गई थी। मैं गुस्से से बोली, रोहित मुझे इस अस्पताल से ले चले, मुझे नहीं करवाना यहाँ इलाज। ये डॉक्टर पागल हैं और मुझ पर गलत इल्ज़ाम लगा रही हैं। लेकिन मेरा दर्द अब धीरे धीरे बढ़ता ही जा रहा था। मैं चीखने लगी थी। रोहित ने जल्दी से मेरा हाथ थाम लिया और बोला, घबराओ नहीं, सब कुछ ठीक हो जाएगा। वो सब बाहर चले गए। मेरी डिलीवरी का वक्त शुरू हो गया था। 2 घंटे की कोशिश के बाद मैंने एक बच्चे को जन्म दिया था, मगर मुझे अभी तक यकीन नहीं आ रहा था कि यह बच्चा मैंने ही जना है। लेकिन मैंने अपनी आंखों के सामने अपने बच्चे को पैदा होते हुए देखा था, इसलिए मुझे यकीन करना ही पड़ा। मैं दुख और गम से बेबस हो चुकी थी। मुझे समझ में ही नहीं आ रहा था कि मैं रोहित का सामना कैसे करूंगी। वह शायद अब मुझे तलाक दे ही देगा। बिरादरी में मेरी कितनी बेइज्जती होगी। यह बातें सोच सोच कर मैं रोने लगी थी। थोड़ी देर हुई थी कि रोहित और मेरी सास कमरे में आ चुके थे। दोनों बहुत ही खुश लग रहे थे। मेरी सास ने मुझे मुबारकबाद की बात दी और बच्चा मेरे सामने करके बोली कि देखो बहू, बेटा हुआ है, ये तो हूबहू तुम पर ही गया है। मैंने मुंह फेर लिया था। मैं बोली, इसे मेरी आंखों के सामने से दूर ले जाएं। रोहित बोला, क्या बात है जूली, तुम्हें किस बात का शक हो रहा है? तुम इस छोटे से बच्चे के ऊपर जुल्म मत करो। हम घर आ गए तो मैंने अपनी सास और रोहित को सख्ती से मना कर दिया था कि वह मेरे घर वालों को इस बच्चे के पैदाइश के बारे में कुछ भी ना बताएं, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि मेरे पिताजी को पता चले कि उनकी बेटी ने शादी के 3 महीने बाद ही उन्हें नाना बना दिया था। रोहित अब भी मेरा बहुत ख्याल रखता था। उनकी जगह कोई और मर्द होता तो अब तक मुझे तलाक दे चुका होता। मेरी सास इस बच्चे को संभालती थी, मुझे तो उसका मुंह देखने का भी दिल नहीं करता था। दोस्तों, इस कहानी की आगे का भाग मैं आपको अपने अगले वीडियो में बताऊंगी। अगर आपने इसलिए अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को ज़रूर दबाइएगा, ताकि जब भी मैं अगले वीडियो की कहानी का अगला भाग अपलोड करूंगी तो उसका नोटिफिकेशन मिलेगा आपको सबसे पहले। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।